नमस्का दोस्तो प्रिप्यर टू एक्जाम में आपका हार्दिक स्वागत है राइस्थान के दुर्गों से संबंदी संपूर्ण कोश्चन इस वीडियो में मैं आपके समख लेके आया हूं जिसमें जो किसी ना किसी एक्जाम में पूछ जा चुके हैं वीडियो सुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए नीचे लाल रंग के बटन को दबाएए फिर गंटी के आइकन को दबाएए जी हां दोस्तो अपने दोस्तों को सियर करना ना भूलें चलिए सुरू करते हैं पहला कोशन है मिठे सहा की दरगा किस दुर्ब में चती थे उपसण आपके सामने हैं पहला अप्सण है तरा गड़ दूसरा है लवा गड़ तीसरा अप्सण है गागरूनगड चोता अप्सण है जे गड़ दुरू जहां दोस्तों इसका राइटा अमसर होगा वारण भाध मете के थे चलते हृं next question कि तरफ अगला question है हई भी राजिस्तान के किस दुर में ओर जय अपने dasen धोरान ठेहदा था जहां दोस्तों कोन सा दुर्ग है जिसमें ओर जय अपने सक्षहन अभीहानों के दोरान ठेरता था पहला औप successes सहाबा दूल्ग दूसरा यह अगरदुर्ग valor तीसरा भेद्चन है तरगरदुर्ग जास्वी अचलगरदुर्ग जो सिरोई में इस्तित्त है और रंजयू अपनी दक्ष्ण अभीहानों के दोरानन इसमें ठेरता था छलेब दने नेक्स्ट कोश्चिन की तरफ अकला कोश्चन है तेलिन के पड़सिद्ध महल किस दुर्ग में इस्तित है पहला एक कॉमलगर्दुर्ग दूसरा लोहागर्दुर्ग तीसरा फटेपुर्दुर्ग चोथा अप्सन है कोई नहीं यहां दोस्तों इसका रायट आंसर होगा फत्य पूर्दुर्ग जुस्ट सीकर में है ले चलते हैं next person की तरफ अग्ला कोश्चन है राजिस्तान का पहला विजो इस्ताम किस दुर्ग में है इसका राइट आंसर होगा लोहागर्दुर्ग जो भरतपूर में है गोज़ी श्थम चित्व गड़ में लेकिन पहला श्थम लोहागडर में हैं चले चलता है पांच वह क्वेशन नहीं है जागिरी किलो का सिर्मोर किस दुर्ग को कहा जाता है पहला प्सन भटनेदुर्ग दूसरा बाला किला तीसरा है कुछामन का किला चोथा उप्सन है तारागर दुर्ग जहां दोस्तों जागिरी किलों का सिर्मोर कुछामन का किले को कहा जाते हैं जो नागोर में हैं जागिरी किलों का सिर्मोर कहलाता है चले चलता है नेक्स्ट कोश्चन की तरफ अगला कुश्चन है राजिस्थान का कौन सा जिला हिं यहां दोस्तों इसका राइट अंसर होगा मेक जीन का किला जो एज मेर में स्थित है तो हिंदु मुस्लिम का एक मातरो जारण है कि छले चलते हैं स्कुस्टन की तरफ राइज्थान के किस दूर्ब को पूर्वी सीमा का प्रेहरी कहा पूरी सीमा का प्रहरी किस्ट दुर्ग को कहा जाता एभ नगे भटնेर दुर्ग, दुसरा है लोहागड दुर्ग, तुसरा है बयानद दुर्ग, चौतर अप्षन है पाला धिलालवर, जहां तो इस प्रेहरी कहा जाता है चलते हैं नेक्ट कोशन की तरफ अगला कोशन है राजिस्थान का वहेदुर्ग कौन सा है जिसमें बेटकार जहागीर जिसे नियाय के लिए जाना जाता है वो जनता की फरियाद सुनता था और उनके साथ कि अग्याय करता था ऑफ्सन है सोजद का किला दूसरा और तारगर्ड तीसरा है मेगजीन दुर्ग चौता यह बयाना दुर्ग इसका राइट आंशर होगा मेगजीन का किला जो आजमेर में हैं इसमें बेटकर जागीड जन्ता की फरयादे सुनता था अगला क्वेश्ण है चांदी के गूले डागने वाला किला कुन सा है जैसा की आपको मालुम होगा कि चांदी के गूला डागने वाला जो इतियास के बहुत ज्यादा परशिद्ध रहा है जो किसे न किसी एक्राम में पूछ जाता रहा है जो राच्थतन प्फुलीस हो पत्वार हो या आरस हो किसे ना किसी तरीके से ये question रिपीट होतार्यता है बिशेक कर रोगा चूरू का किला जी हां दोस्तों इसका राइट अंसर होका चूरू का किला चलिए इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं चांदी के गोले चूरू के महराजा थे सिवसी ने बीका नेर रियासत के खिलाब बारूद खतम होने पर चांदी के गोले बना कर बीका नेर रियासत के सेनिको को पड़ दागे थे चलिए चलते हैं next question के तरब आस्ट दातु से निरमित दर्वाजा किस upload में लगा हुआ है जी हां दोस्तो आस्ट दातु से निरमित दर्वाजा किस दुर्व में लगा हुआ है इसका right answer होगा लोहागड दुर्ग यानि जो भरतपुर में उसमें आश्ट धात्वों से निनमित दर्वाजा लगा हुआ है जिसको दिल्ली के किलाल किले से उखाड कर जवार सिंग लाया था जिसने भरतपुर के लोहगार किले में इसको इस्तापित कराया अज़िए चलते है नेक्स्ट के तरफ रायस्तान के किस दुर्ग में रानी सर राम सर पानी के जलास जिस्तित है पहला ऊप्सन है लोहागड दूसरा है जुना गड़ तीसरा है कुछामन जो था है कोई नहीं ज़िए दोस्तों इसको राइंसर वोगा जुना गड़ जो बीका पीकानेयर में श्थित हैं उसमें रानी सर और राम सर पानी के जला से श्थित हैं चले चलते हैं नेक्स्ट कोशन की तरफ जमीन का जेवर राइस्थान की किस दुर्प को कहा जाता है पहला अप्षन है सोजद का किला दूसरा है लोहागड तीसरा है जुनागड चूरू का किला जी हाँ दोस्तो जमीन का जेवर जुनागड दुर्ग को कहा जाता है जो पीकनेर में उसको जमीन का जेवर कहा जाता है चलिए चलते है नेक्स्ट कॉश्चन की तरफ उत्री सीमा का प्रेहरी किस दुर्ग को कहा ज कि दूसरा है भटनेटुर्ग को कहा जाता है जो दिली और मुलतान मार्क पर दिश्टित में राजिस्तान में सबसे ज्यादा आ कर्मण इसीदों प्रत पे हुए हैं जिर दूस्तों पहले आपने देखा होगा कि पूर्वीกह cricket को अ जाता चले चलते है नेक्स्ट क्यूस्टिन की तरब राइस्थान का कौन सा दुर्ग है जिस में मुगल भाश्या बाबर ने एक रात किस राइस्थान के किस दूर्ग में बिताई थी पहला यह लोगार्ड दूसरा वैयाना दूर्ग तीसरा है महगजीन दूर्ग चौता है ब कुछेंट की तरब राजिस्थान का कौन सा गये जिसमें हिंदू महिलाओं के साथ साथ देने द्टष किया था जहां दोस्तों ऐसा कुझ दूँधिन महिलाओं के साथ मुष्णी महिला हम ने बी जुहर किया था चलिए चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ जेमल और फत्ता की गजा रूड मूर्तियां किस दुर्ग मेचते थें पहला अप्शन है सिवाना दुर्ग तुसरा है परन्थंबोर तीसरा है जूनागर चोथा है कोई नहीं जहां दोस्तों इसका राइट अंस कौन सा दुर्ग है जिसकी चत लकड़ी की बनी हुई है जिहां दोस्तों आपने पहली भार सुना होगा कि इसका कौन सा दुर्ग है जिसकी चत लकड़ी की बनी हुई है पहला अप्शन है लोहागड दूसरा है जेसल मेर तुसरा है कुचामा दुर्ग हुचोता है सिवाना विंसका राइट आंशर होगा जेशल मेर का किला जिसकी छत लकड़ी से बनी हुई है जिदिख और दुस्तो इसको दीमख यहां चाहें चंबल और वामनि नदी चले हैं नेक्स क्वेचिन की तरब हैं राइस्तान की किस दुर्ग में दाइस दो सिद्धे हैं जी आ दौस्तों ये किसी निरास्तान फ़लिस के कही अग्जामों में फूचा जा चुका है भास》 है किस दुर्ग में परिचिंदे फेला और मेरां गणाद már दूसरी है जेसान मेर दूर्ग IN दीसरा है चित्वूडगड दुर्ग चोथा उप्सन है रंधम बोर का किला यहां इसका राइटा आंसर होगा जिसल मेर का किला जिसल मेर का किला डाहिसा के लिए फेमस है चले चलते हैं नेक्स्ट कोशिन की तरफ अगला कोशन है मिठे सागी दरगा किस दुर्ग में इस्तित जो जलवाड में हैं यहां काली सिंद और ओहनेदियों के संगह बना हुए नेक्सट के तरफ राइस्तान का कौन सा दुर्ग है जिसमें आपको सिर्फ पत्थर लखी की ट现在 में क्या इस्ट्Re Amina इसका कि एक इस्वेंग यृतिrogen जेसलमेड दूर्ग जालोर का किला जो चेहन दोसंतर ऑगा नाम से जाना चाहता है कि आसा मना चाहता है कि उस दुर्ग में भूत रहते हैं पहला है ककनवाडी का दुर्ग दूसरा है पाला किला तीसरा है लोगाड, चोता है भानगड़ दुर्ग जेहां दोस्तो इसका राइट आंसर होगा अजब गड भानगड़ दूर्ग जो अलुहर में इस्तिते जिसको भूदहामेहल कहा जाता है अगला क्वेशन है औरंजेव ने अपने भाई दारा सिको को किस दुर्ग में केद करके रखा था पेला आप्षान बाला किला दुसरा नागोड दूर्गो दूर्ग तिस्रा आप्षान है काकन वाडी का दूर्ग चोथा आप्षान है मेक जीन दूर्ग जी hem जो शरीषका में इस्तित है चलिए चलते हैं नेक्ट कोश्चन के तरफ हसन खामेवाती की वीरग अथा राष्तान के किस दुर्ग से जुड़ी हुई है महरांगार दुर्ग दूसरा है मैजीन दुर्ग तीसरा है बाला किला चोता है सिवाना दुर्ग करकर्ए जीहाँ दोस्तों एर बाबर के खिलाब हसन का मेवाती ने महाराना संगा की सहिता की थी जिसमें हसन का मेवाती वीर गती को प्राप्त हुए चले चलता है next question के तरफ हाल दीमत्ती दोरान मान विरद्द से दियार करें ते यां ढेम मंधलों के विरदran कि तयार कि ती जिसवकलोन दोस्त तूंध slifellam अगला कोश्चन है जगत शिरो मनी मंदिर किस दुर्ग में इस्तित है जगत शिरो मनी मंदिर किस दुर्ग में इस्तित है पहला उप्षन है जेगर दुर्ग दूसरा उप्षन है नहारगर दुर्ग तीसरा उप्षन है मंडोर दुर्ग मंडोर चोथा उप्षन है आमेर दु मेजगस रोमणी मन्दीर है जो जैपूर मिश्थित राइस्थान का जीबराल्टर किस तुर तुर को गración उस्थान का सोधान का से छिबरालटर किस तुर को कहा जाता है पफेला जीन दूसरा नागोड तिसी रहे लौऑगड भक्रभयत टारागटर जी एय दोस्तों इसका राइट एंसर होगा यहां धूस्तान का जिपरेँल अजमेर को कहा चाता है नेकितारा गूंति को कि को आगड़ो कॉस्टों से राणी पधमनी का सम्बंद राइस्तान में तोस्तों उसने रानी पदवनी की चर्चा किसे न किसी दुर्ग में जरूर की होगी किसे न कि इतियास के पन्यों में राणी चर्चा जरूर ओगी जहां दुस्तों रानी पदवनी जो सिहल दीप की राजकुमारी थी उरतन सिंग्य की पथनी थी इसका समद्न राइस्तान के इस दूर्फ से हैं वस्टने में जूंद कgew से हैं कि अगला क्वेसिंट है कटारगडद किस दूर्ग मेंेचत आज दोस्टों कटारगड नमक लगु दूर्ग में इस्तित प्रहे स्ली चांव सब्सक्राइब कुंबगडद में स्टित है कि महाराना कुम्बा की अत्या उसके ही पूत्त्र उदा ने किए चलते हूं कि तरफ गोर बादल महल किस तुर्ग में स्टित है जी हां दोस्तों पदमनी के भाई और चाचा गोरा और बादल मतलब गोरा जाचा था बादल उसका भाई था ता है वैंत पंदमनी जिसका संबंद चित्वह से हैं तो जय हीशाय सी बाथ है गोरावादल का में कि चित्वह करता ही नियths को मिश्टा देर्प उन तरफ बूस्ट diffic ने कुम्बलगड दुर्ग तीसरा अप्षण है चितोडगड दूर्ग चोत्व अप्षन है कोई नहीं जियां दोस्तों इसका राइट अंसर होगा रंधम वहला है कि रन्थम बोर का किला जिसके बारे मपूल फचल ने कहा कि यह दुर्ग भक्तर बंद है बाकी दुर्ग सब नंगे हैं चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ अगला कोश्चन है गिरी दुर्ग का उधारण है जिहां दोस्तों आपने इत्यास में कही परकार के दुर्ग तो अपसने उपरुक्त सभी जहां दोस्तों इसका राइट आंसर होगा मेहरानगर्ड तुर्ग जो एक गिरी दुर्ग है जैसल मेर किला धनुवे दुर्ग कि सरेणी में आता है रिगिस्तान बनो गागरोन गागरोन दुर्ग यह जल्दुर्ग कि सरेणी में आता है जो आ दिन्ना और भीवा यहां दोस्ता पहला अप्षन है मेहरांगर्दुर्ग दूसरा है चित्तोडगर्दुर्ग तीसरा अप्षन है सिवाना दुर्ग छोथा अप्षन है कुछा मनका किला इसका राइट अंसर होगा मेहरांगर्दुर्ग तन्हा भीवा की लोग गता हैं मेहरांगर्दुर्ग से जुड़ी हुई हैं जो जोदपुर में हैं चलते नेक्स पॉस्चन की तरफ मेहरांगर्दुर्ग की स्थापना किस नहीं की थी मेहरांगर्दुर्ग की स्थापना किस महार किस राजाने की थी मतलब प्रेला अपसे ना राव भी का तूसरा राणा महरान कुमा थिसरा राव जोधा जोथा है कोई नहीं जहां दोस्तों महरां ने दूर किस्ता अपना राव जोधा ने चोदे सो उन्सट में की थी इसमें महर नामक वक्ति के बली दी गए थी जो चिडिया टूप नामक पहाड़ी पर बना हुआ है चले चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरव भावरा थल नामक परशिद्ध इस्तल किस दूर्ग में इस्तित है पहला है लोहागड तूसरा है अचलगड तीसरा है सिवाना चोथा अप्शन है महरान गड़ दूर इसका र पहला प्राब किस दूर्ग में इसते थे संद लाओ किस दूर्ग में पहला सिन कुछी महरान गड़ दूर लुन्द naology nationale on all गपर 10ाम भी तीसरा हे पाला किला क्मिजा चोथा dress ये सिवाना दूर का सिक लिंदी अ और हुट томकि य। बार अनुंजर होगा सिवानाend' चिते थे मेहरांगर तुसरा है रंतंभा़ कि ला तीसरा है तारागर जहता है कोई नहीं दोस्तों इसका राएट झाल चब्या गां कि यहां दोस्तौं इसका राइट झाल सरोगा मेहरानगर्डव्ध क्यराइध संग के स्वड़र की सट्री म医रांगर्ड फुर्व जोद परमिष्थित ये चलते हैं कि अधिक तरफ कि निम में से पारिक दुर्ग है निम ने उसे पारिक दुर्भ पारिक मतलब खाई होती है जो चारों कुन सा दुर्गव जोसके चारों सब्सक्राइब कोई है जो पारिक दुर्ग का सर्विस्ट वदाराने, चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चीले का टीला किस दुर्ग को कहा जाता है फैल अपसाने नाहर गड़ दूसरा है को पार्म सिंग पतली और उनके कुछ साथियों को करांती कारीों से बचाने के लिए किस दुर्ग में पनादी थी जहां दोस्तों एक बार फिर कोश्चन को रिपिट कर देता हूं अठाप सत्ता उनकी क्रांती के दोरान जो जैपुर के महराजा राम सिंग ने बिटी रेजिडेंस की पत्नी और उनकी कुछ सातियों को क्रांती कारी से बच्चेने के लिए किस दुर्ग में पना दीती पहला और अप्सान है नहारगड़ दूसरा है जेगड़ दूसरा है काकनवाड़ी दूर्ग जोता है कोई नहीं जहां दोस्तों इसका राइट आंसर होगा नहारगड़ दुर्ग जो जैपुर मिश्तित है उसमें राम सिंग ने बेटी रेजिडेंस और की पत्र नियों उसके कु कर दुरु कि तरफ कि अगला क्वेस्टन का पर्थम्साग किस दुर्ग में हुआ था मर से नंगा पर्थम्साग किस दूर्गया प्रथम्न दूसरा है चिक्ट्वे troublesome तिजरा शिवाना तुर्ग् encore दूस्तों दोस्तों इसका राइट आंसर होगा रंथम बोर का खिला कि नर्शन का पर्थम सागा 1301 में रंथम बोर में हुआ था जो हम्मिद उसका सवता हम्मिद देव अलावज दीन खिलजी गमदे 301 में हुए युद्ध के द्वरान हुआ चलते हैं अगले कोश्चिन के तरफ विजय का आपके जिये में स्प्रिंट है विजय का प्रतीक विजय इस्थम किस दूर्ग में इस्थित है जहां दोस्तों पहला अप्शन मेहरांगड दूसरा है अचलगड तीसरा है चित्तोडगर दूर्ग चोथा उप्शन है चालूर का किला इसका राइट अंसर होगा चित्तोडगा किला चलिए इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेते हैं विजय इस्थमकर निर्वान महराना कुम्भा ने 24 44 44 के मद्दे गुजराद विजय के अपलक्ष में बनवाया था चित्तोडगर दूर्ग में चलते हैं अगले कोश्चिन की तरफ पूल दर्वाजा किस दुर्ग का अंतीम दर्वाजा है पहला प्षण चित्टोडगड दूर्ग, दूसरा है कुमलगड दूर्ग, तार्यगड, चोता है महरानगड जिहां दोस्तो इसका राइट अंसर होगा चित्टोडगड किल्ए में साथ दर्वाजे हैं शिर्टोड का रामपोली दर्वाज़ा है चलेहीश्न की दुर्फ रावभान Sonadmara kiska से mendjan vermati अनें परताव महारानपरताप का πα्रताप का सेनपाती था अकबर और महराना परताब की मद्धे हुई युद में रो महराना परताब का सेनपाती रावाल सोनक रहा था जिसके निर्थत्तों में राजपूर से नहों नियाकबर के खिलाब युद लड़ा चलिए चलते हैं अगले कोशन की तरफ मराठाओं को पहली बार किस रियासत ने राइस्थान में आमिंत्रित किया था पहला उपसे ने जैपूर ने दूसरा डुमरपूर ने तीसरा वंदी ने जोता है जलावाड ने यहां दोस्तों मराठाओं को पहली बार भूंदी रियासत ने आमिंत्रित किया था मराठाओं जिसक की मार अने को रियासतों को जहलनी पड़ी थी चलिए चलते हैं अंगली कोशिन की तरफ वीर सातल देव का संबंध किस दुर्ग से है जालोर दुर्ग तुसरा है कुमलगर दुर्ग तीसरा है सिवाना दुर्ग चोता अप्सन है जेसल मेरे दुर्ग यहां सबसां है जालोर तुसरा है सिवाना तुसरा है कुमलगर चोता है जेसल मेर का किला सोफ हाज गोर से श्थी दुर्ग जो बाड़ मेर में है उससे समदेट है कि जनले चलता है नेक्स कॉस्चिन के तरब जे वार्ण वेगान तोबत किस दुर्ग में है जे पावतो किस दुर्ग में स्थत ये वार्ण टुर्ग depicts जमंने के पूर जिठ्वान तोड़ अजवोद दोस्तों दोट यानि जेगरद जलेगान में स्थत थे जलता है नेक्ट्सक्ष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् जिन वद्र सूरी ग्रंत बंडार जो दुरलब ग्रंतों को बंडार है वो जैसल में दुर मीचते थे चले चलते हैं अन्तिम कोश्चिन के तरप सर्ट टॉमस रो ने जहागीर से मुलाकात किस दुर में की थी सर्ट टॉमस रो जिसने सोले सो पंद्रे में बिटिस इंडिया कंपनी के तरप से वपार को इंडिया भारत में प्रारम करने के लिए जहागीर से मुलाकात की थी पहला अपसा थारागड दूसरा है नागोर दुर्ग तीसरा है बाला गिला चोथा है मैग जिन दूर्ग जिहां दोस्तों इसका राय टांस रोगा मैग जिन दुर्ग जिसमें शर्टों मसलें ने जहागिर से मुलाकात कि और जहागिर ने कुछ छेत्रों में वापार करने के अनुमती प्रदान की गई थी जहां दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे बेल आइकन को दबाईए ज तो किसे ने किसी एक्जाम में पूछे गए हैं उनको लेके आऊंगा जियां दूस्तों कॉमेंट बॉक्स में लिखके बताए कि किस भी वीडियो डाले हैं